हेलो फ्रेंब्स में आपका स्वागत है आज हम यह दो नमबर का नजी के ड्रेस बनाएंगे यह मैंने फ्लार शेप में बनाई है और खास दोर पर यह मैंने बसंद पंचमी के लिए बनाई है देखे इस तरह से और मेरे चैनल के बाकी ड्रेस के तरह इस ड्रेस को भी आप किसी भी साइज किसी भी नमबर में बना सकते हैं वीडियो के लास्ट में मैंने सारा हिसाब बताया है अगर आपने इसे बड़े साइज में बनाना है तो किस तरह से बनाना है बस आपने एक फ्लैट सरकल बनाना है जैसे यह बड़े अधिया है इसमें मैंने 5 राउंट बनाई है by 5 नंबर के लिए यह पांच राउंट बनाने के बाद हमने ये फ्लाउ पै looks हैं सेम जैसे हमने यहां पर बनाए है उसी तरह से बड़ी ड्रस में भी बनाएंगी जैसे हम यहां पर लूप बनाए थे तो उसी तरह से यह वी बनाई है उसके ऊपर लूक बनाया है तो चलिए हम यह ड्रेस बनानी शुरू करते हैं और इसके लिए मैंने 11 नंबर का क्रोशिय लिया है 3 mm तो दो नंबर करना जी कि ड्रेस की मैंने चोली बना ली है और चोली के लास्ट में मेरे पास यहाँ पर 20 हाफ डबल क्रोशिय है 20 10 आगे हैं और 10 पीछे हैं और यह चोली मैंने अपनी वीडियो में बनानी बताई हुई है यह देखिए यह मैंने अपना चैनल ओपन किया है तो प्ले लिस्ट पे अगर आप जाएंगे तो यहां पर यह बूलन ड्रेस इज की प्ले लिस्ट है इसे आप ऑपन करेंगे इसमें इस चोली का link आपको मिल जाएगा 2 और 3 नंबर का नजिकी और ये देखी ये 5 नंबर का नजिकी है तो यहां से देखकर आप चोली बना लें उसके वाल ड्रेस आप जैसे हमने अभी बनानी है उसी तरह से बनाईए करते हैं हम चीन स्टिच बना कर यहां पर आगए हैं सिलिप स्टिच बना कर आप होल कि साइब वहाँ पर मैं एक दो तीन हमने चेन लिए यहां पर यहां पर डबल क्रोशिया बनाएंगे तो जहां पर हमने यह लास स्लिप स्टिच बनाया है यहीं पर मैं डबल क्रोशिया बनाऊंगे तो इसको भी हम जो तीन की चेन लिए है एक डबल क्रोशिया मानेंगे यह दो बार फिर next में दो बार फिर next में दो बार तो round complete हो गया और round के complete होने पर मेरे पास यह 40 double crochet आए हैं चोली के last भी मेरे पास 20 थे 20 तो हर chain में हमने दो बार बनाया तो यह 40 हो गये 40 एक दो तीन थर्ड चेन में slip stitch से round को जोईग किया इसके बाद एक दो तीन चेन लेंगे तीन चेन लेने के बाद फिर हम साथ चेन और लेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ अब हमने double crochet बनाना है तो धागा लिया हमने एक दो तीन थर्ड चेन में यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से तो यह loop आ गया हमारे पास उपर फिर हम जहाँ पर join किया है same place पर जहाँ पर हमने यह slip stitch बनाया है वहीं पर हम एक बाद डबल क्रोशिया बनाएंगे तो यह कुछ इस तरह से आ जाएगा नीचे यह वी बन जाएगी और उसके उपर लूप बन जाएगा और इसके बाद हमने एक दो तीन तीन चेन skip किये फोर्थ में मैंने फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे साथ चेन लेंगे दो तीन चार पाच छे साथ साथ चेन लेकर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे तो यहां पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे देखिए यह होल दिखाई देता है चोटा सा यहां पर यहां पर यहां पर double crochet बनाएंगे फिर हम same place पर जहां पर हमने यह double crochet बनाया है उसे जगह एक double crochet बनाएंगे तो यह हमारे पास second V आगई एक V यह है और दूसरी V यह आगई उसके उपर loop बन गया एक, दो, तीन skip करेंगे फोर्थ में हम double crochet बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ हमने chain ली अब हम फिर से double crochet बनाएंगे यह जो hole दिखाई देता है छोटा सा यहां पर हमने double crochet बनाया फिर हमने धागा लिया जहां पर यह वाला double crochet बनाया है इसी की chain में हमने फिर से double crochet बनाया तो इस तरह से आप round complete कर ले यह देखिए तीन हम skip करते हैं एक, दो, तीन और फोर्त में हम बनाते हैं तो एक V के pattern के लिए हमारी चार change use होती है तो 40 थे मेरे पास यहां पर तो यह मेरे पास 40 को हम 4 पर डिवाइड करेंगे 40 को 4 पर डिवाइड करेंगे तो 10 आएंगे मेरे पास इस तरह के loops एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नो, दस तो 10 मेरे पास इस तरह की 20 चाहिए अब यहाँ पर एक, दो, तीन, थर्ड चेन में हम slip stitch से round को join करेंगे अब इसके उपर हम flower का pattern बनाएंगे तो यह पहले जो यह V है first V है, first V के उपर यह वली जो हमने double crochet बनाया हुआ है यहाँ पर हम पहले single crochet बनाएंगे यह loop हमारा पीछे चला गया इसको इस तरह से पकड़ेंगे एक, दो, तीन, chain लेंगे यहाँ पर हम दो बार double crochet बनाएंगे double crochet इस बार जो हमने बनाना इस तरह से छोटी height का नहीं बनाना तो इसको थोड़ा सा ऐसे बढ़ा कर लेंगे stitch को फिर बनाएंगे थोड़े लंबे-लंबे double crochet यहाँ पर हम बनाएंगे दो बार हमने double crochet बनाया एक हमने तीन की chain ली तो यह तीन बार हो गया टोटल एक तो तीन चेन लेंगे और यह देखिए double crochet के उपर वाले यह जो दो धागे हैं इनको उठाकर single crochet बनाएंगे फिर धागा लेकर यहीं पर हम तीन बार बनाएंगे double crochet लेकिन double crochet जो बनाना है यहाँ पर इस तरह ऐसे चोटी हाइट का नहीं बनाएंगे थोड़ा सा ऐसे बड़ा रखेंगे stitch को तो यह तीन फिर हमने यह बीच में loop बनाया फिर तीन बनाए अब हमने इसके पीछे यह loop भी है अभी अब हमने इसके जो नीचे यह वी है इसको उठाना है तो इसी के नीचे यहाँ से इसे उठाएंगे इस तरह से पकड़ेंगे तीन बार यहाँ पर double crochet बनाएंगे थोड़ा इस तरह से बड़ा यह वी की हमने एक साइड में double crochet बनाया है अब ये V की दूसरी साइड है, तीन बार वहां पर बनाएंगे, इसे टर्न करेंगे, और ये V की दूसरी साइड को उठाकर, एक, दो, तीन, तो ये इस तरह से हमारे पास एक पत्ती बनी, ये इस तरह से घूम के राउंड में बनी है, अब इस पत्ती को ऐसे नीचे करेंगे, कि इसके पीछे जो लूप है यहां पर हम साथ बार बनाएंगे डबल कुर्शिय धागा लिया कि एक कि दो कि तीन कि चार कि पांच कि छे और इसी तरह से बड़े-बड़े हमने डबल कुर्शिय बनाने हैं लंबी हाइट के एक दो तीन लेंगे साथ डबल कुर्शिय बनाने के बाद तीन ली मैंए यहां पर और यहां पर यह दो धाके उठा लेंगे प्रुश लेंगे फिर साथ बार बनाएंगे एक दो तीन चार पांच शे और साथ साथ double crochet बनाने के बाद इसे हमने join करना है तो यहाँ पर यह जो हमारी पहली V थी जिसमें हमने बनाया है तो यहाँ पर हमने इसे join कर दिया single crochet से तो यह इस तरह से हमारा pattern आया है अब हमने next बनाना है तो next किस तरह से start करना है यहां पर हमने सिंगल क्रोशिया बनाया फिर यह जो V है यह V के उपर वाला जो डबल क्रोशिया है यहां पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे बस इसके बाद जैसे हमने यह बनाई है सारी उसी तरह से बनाएंगे पहले हम यहां पर यह जो हमने में तीन चेन आएंगे फिर साथ बर तो स्टार्ट करेंगे यहां से एक दो तीन लिए हमने यह वी के ऊपर जो डबल क्रोश्या है वहां पर हम दो बनाएंगे डबल क्रोश्या एक हमारी साइट की चेन है तो यह तीन होगे यह तो तीन चेन लेंगे उपर वाले दो दागे उ 1, 2, 3, और यह जो V है हमारी इसी के नीचे इसके इस साइड को उठाकर 3 बार बनाएंगे फिर उसके बाद इस साइड को उठाकर 3 बार बनाएंगे तो यहां पर हम 3 बार बनाएंगे double crochet तीन फिर थोड़ा सा इसे और घूमाएंगे ड्रैस को इसका यह जो दूसरी साइड है वे की वहां पर बनाएंगे तीन बार कि दो कि तीन तीन बार बनाने के बाद यह जो लूप है देखे इसको इस तरह से घूम जाएगा यह तो इस लूप में अब साथ बार बनाएंगे एक दो तीन चाँ पांच चे साथ तीन चेन लिए हमने सिंगल क्रोशिया बनाएंगे फिर साथ बार बनाएंगे तो वही बात है इसे थोड़ा इसे बढ़ा रखेंगे स्टिच को फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे बड़ी बड़ी लेंद के हम बनाएंगे डबल क्रोशिया साथ बार तेन, जहाँ, पांच, छे और साथ, साथ हमने बनाए, देखे, अब ये जो हमारी V है, जिसके उपर हमने बनाया है, इसके बाद यहाँ पर हम इसे जॉइन करेंगे, सिंगल क्रोशे से, अब नेक्स्ट हमने स्टार्ट करना है, तो नेक्स्ट ये V है, V के उपर वाले डबल क् फिर हम एक, दो, थीन चेन लेंगे और यहां पर डबल कुरुशिया बनाएंगे दो बार तो आगे फिर से उसी तरह से यह diamonds start हो जाएगे जी दिखियो को एधिकिंगे पनाया है और इसी तरह से यह सारी हमने पत्तियां इसकी बनानी है और यह कुछ इस तरह से दिखाई देगा इस तरह से यहां से काउंट करेंगे एक तो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस टोटल इसकी दस है तो इस तरह से यह बनेगा इसके बाद हम आगे कंटीनू करेंगे तो यह लास्ट वी के ऊपर साथ पर मैंने बनाए डबल क्रोशिया है साथ पर डबल क्रोशिया बनाकर यहां पर इसे जॉइन करेंगे सिंगल क्रोशिय से अब इसके बाद हमने आगे बनाना है छे चेन लेंगे एक दू तीन चार पांच छे चेन लेकर यहाँ पर सिंगल क्रोश्या बनाएंगे यह देखिए यह जो पत्ती है इसके खतम होने पर इस दो हम स्टिच उठा लेंगे यहाँ पर सिंगल क्रोश्या करेंगे सिंगल क्रोशे बनाने के बाद फिर से हम 6 चेन लेंगे तीन चाह पांच छे इस दो पत्तियों के सेंटर में यह दो धागे है यहां पर इनको उठाकर सिंगल क्रोशे करेंगे एक दो तीन चाह पांच छे चेन लेंगे सिंगल क्रोशे बनाएंगे तो राउंड को इसी तरह से कंप्लीट करेंगे पीछे इस तरह से यह चेन आजाएगी दिखें फिर से एक बार यह दो पत्तियों के सेंटर में यहां पर दो हमारे धागे दिखाई देते हैं इनको उठाकर हमने सिंगल क्रोशे बनाना है फिर पिर से 6 चेन लेंगे 3, 4, 5, 6 और जहां से हमने स्टार्ट किया था यहां पर हमने सिंगल क्रोशिय बनाया ज्ञान किया यह दुखी पीछे यह है चेन आगे इस तरह से अब आक्स्ट यहां हम सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक, दो, तीन चेन लेंगे यहाँ पर दो बार हम डबल क्रोशिया बनाएंगे डबल क्रोशिया हमने उसी तरह से बनाना है इस तरह से छोटा सा डबल क्रोशिया नहीं बनाएंगे थोड़ा बड़ी लेंद कर तो यह तीन हमने डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन की chain है तो इसको एक मानेगे यह तीन हो गए एक chain लेंगे इसके बाद एक chain लेकर हमने यहाँ पर single crochet बनाना है यह जो हमारा stitch है एक इस side वाला और एक इस side वाला दो धागे लेकर single crochet करेंगे एक chain लेंगे और फिर से यह जो loop है पीछे इसी loop में जहाँ पर हमने start में बनाया है उसी loop में तीन बार और बनाएंगे double crochet एक दो तीन दो chain लेंगे next loop में तीन बार बनाएंगे double crochet एक दो तीन एक chain लेंगे यह जो पत्ती है इसके दोनों side से एक इस side से और एक इस side से एक दागा लेकर यहाँ पर single crochet बनाएंगे फिर हम इसी loop में इसी पत्ती के नीचे जो loop है same place पर जहाँ पर हमने यह पहले तीन बनाए है उसी जगह हमने तीन और बनाने है तो एक loop में total हमने 6 बनाने है double crochet दो और तीन दो chain लेंगे इसके बाद फिर next loop में तीन बार बनाएंगे double crochet एक दो तीन एक chain लेंगे एक chain लेकर यहाँ पर join करेंगे उसके बाद फिर से एक chain लेंगे तो यह देखिए बैक साइड से यह इस तरह से आगा तो राउंड को join करेंगे यह तीन मैंने double crochet बनाए एक और दो chain लेकर एक दो तीन थर्ड चैन में slip stitch से राउंड को join किया एक chain दी और यहाँ पर हम धागे को काट देंगे और पीछे एक एक लूप है जो बड़ा लूप है उसमें हमने चे बार बनाया है तीन बार बनाया है और यहाँ पर दो पत्ती के सेंटर में हमने दो चेन ली है अब हम ग्रीन कलर लगाएंगे ग्रीन कलर आप कोई भी लगा सकते हैं यह डाक वाला भी लगा सकते हैं और लाईशेड भी तो मेरे पास डाक यह लो है तो मैंने डाक वाला यूज किया है धागा स्टार्ट करेंगे यहां सेंटर से यह धागा लूज ना रहे इसे उपर से घुमा लेंगे अब यहां पर हम पहले सिंगल क्रोशिया बनाएंगे यह सिंगल क्रोशिया बनाया मैंने एक दो तीन चेन लेकर हमने यहां पर डबल क्रोशिया बनाना है दो बार डबल क्रोशिया उसी तरह से आसे बड़ा बनाएंगे थोड़ा एक हमने तीन की चेंग ली एक इसको डबल क्रोशिया मानेंगे एक हमने बनाया तो ये दो होगे एक बार और बनाएंगे तो ये तीन होगे तीन डबल क्रोशिय बनाए इसके बाद जो फूर्थ बनाना है वो मैं ट्रिपल क्रोशिय बनाना है दो बार धागा गुमाया यह देखिए एक बार फिर दो बार स्टीच थोड़ा लंबा रखेंगे तो यह देखिए इसकी हाइट काफी है इसके बाद एक दो तीन तीन चेन लिए उसी तरह से यह दो धागे उठाकर सिंगल क्रोशिय बनाएंगे एक दो दो बार धागा गुमाएंगे क्योंकि इस लूप के इस साइड हमने एक बार ट्रिपल क्रोशिय बनाया है तो इसके दूसरी साइड भी पहले हमने ट्रिपल क्रोशिय बनाना है एक बार, इसके बाद तीन बार हमने डबल क्रोशिया बनाना है, डबल क्रोशिया में हमने धागा, एक बार लिया दो तीन, तो इस तरह से यह पत्ती है हमारे पार टोटल हमने चार बार बनाना है एक हमने ट्रिपल क्रोशिय बनाना है तीन बार हमने डबल क्रोशिय बनाना है देखिए एक तो तीन हमारे डबल क्रोशिय हो गए और एक यह ट्रिपल क्रोशिय इस साइड भी यह ट्रिपल क्रोशिय है और तीन हमने डबल कोशिय बनाए इसके बाद हम एक चेन लेंगे एक चेन लेकर यहाँ पर जो हमने जॉइन किया है इसके यह चेन है यहाँ पर सिंगल कोशिय से जॉइन किया था तो सिंगल कोशिय की चेन में मैंने यहाँ पर सिंगल कोशिय बनाया एक दो तीन चेन लिए य यहां पर फिर से सिंगल क्रोश्य बनाए एक दो तीन चेन लिए फिर से हमने सिंगल क्रोश्य के दो धागे उपर वाले उठा लिए सिंगल क्रोश्य बनाया एक दो तीन चेन लिए फिर से उसी तरह से single crochet बनाया तो यह तीन आ गए हमारे पास यह loop अब हमने इसी chain में जहाँ पर हमने आकर single crochet बनाया था यही पर एक भर single crochet से join करेंगे तो इस तरह से यह मारे पास छोटा सा flower आ गए एक चेन लेंगे, क्योंकि इस साइड भी हमने एक चेन ली थी यहाँ पर, एक चेन ली हमने, उसके बाद यहाँ पर यह जो लूप है, बड़े वाला, यहाँ पर तीन बार बनाएंगे डबल क्रोशिया, थोड़ी बड़ी हाइट का इस तरह से, यह दो, तीन, दो बार धागा गुमाएंगे, ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चेन लेंगे, एक बार, दो बार, फिर यहाँ पर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, दोनों साइड हम पहले ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, इसके लूप के, फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, डबल क ही इसके बाद एक हमने चेन लेकर पत्ती है इसके पीछे हमने सिंगल क्रोशिय बनाया है स्पीछ हमने सब्सक्राइब बनाये उसके बाद 11 See two ten just a second सिंगल क्रोशिया एक, दो, तीन, फिर से उसी तरह से उपर वाले दो धागे उठाएंगे, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन चेंड लेंगे, उपर वाले दो धागे उठा लेंगे, तो ये तीन लूप आगे हमारे पास, जहां पर हमने ये सिंगल क्रोशिया बन तो यह इस तरह से फिलार के लास्क में हमारे पास पत्तियां आ जाएंगी ग्रीम तो राउंड आप कम्प्लीट कर लें राउंड को जॉइन करेंगे तीन बार हमने यह लूप्स बना कर फिलार बनाया चुटा उसके बार एक चेन लेंगे और शुरू में यहां पर तीन की चेन ली है थर्ड चेन में हम स्लिप स्टिच से इसे जॉइन करेंगे एक चेन लेकर यहां पर भागा कार देंगे तो इस तरह से यह मार पार स्ट्रेस बने हैं बनाने के बाद आप इन फ्लार्स को इस तरह से एक बार खोल दें सारे सेट कर दें इसी तरह से इन पत्तियों को भी आप अड़्जस्ट कर दें अब आप यहां चोली के ऊपर ग्रीन कलर से किनारी बना लें किनारी मैंने बताई हुई है कई वीडियोस में तो काना जी की ड्रेस कंप्लीट हो गई चोली के ऊपर मैंने किनारी बना दी है अब आप इसका डायमेटर देखिए साड़े साथ इंच सेवन एंड हाफ इंच का डायमेटर आया है और यह दो नमबर की ड्रेस हैं एक नमबर में बनानी है आपने तो सीम इसी तरह से आप बना लें चोली आप एक नमबर की बना लें मेरे चैनल से देखकर लिंक आपको मैं सभी साइज की चोली का डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी तो एक नमबर की चोली बनाकर सीम उसके बाद इसी तरह से बनाई और दो नमबर के हमने बनाई है अगर आपने तीन नमबर में बनानी है तो यह देखिए यहां पर हमने एक round बनाया है चोली के बाद तो आप दो round बना ले उसके बाद यह flower pattern बनाए और अगर आपने चार number की बनानी है तो यह दो तो उसमें तीन round बनाई यह वाले पहले जो हमने flat circle बनाना है उसके तीन round बनाई चार number dress के लिए तो उसके बाद यह flower pattern बनाले यह जो हमारा flower pattern है इसकी भी मैं आपको length बदा देती हूँ यह देखिए यहां से हम देखेंगे इसे बिल्कुल जहां से यह शुरू होता है तो सवा दो धाई इंच के करीब इसकी length है तो सवा दो इस साइड तो साड़े चार इंच इसका आपका आ जाएगा area यह जो diameter है सवा साड़े चार इंच तो इससे इसका साड़े चार इंच बन जाएगा और बाकी उसे हिसाब से आप बड़ी dress के लिए अपना फ्लैट सरकल बना ले जैसे जब पांच नुमर करना जी की चोली है इसमें मैंने इसका diameter और साड़े चार इंच इस फ्लार का आ जाएगा तो यह 11 इंच हो जाएगा तो इस तरह से आप बड़ी dress का अंदाजा लगा सकते हैं कि आपने यह वले round कितने बनाने हैं और इसका कितना आपकी length बनेगी फ्लार की अगर आप इसी तरह से बड़े बड़े डवल क्र जैसे हमने यह dress बनाए थी सेम इसी तरह से हमने यह जो बीच वाले round है यह हमने बड़ाने हैं बड़ी dresses के लिए फ्लैट सरकर हमने थोड़ा सा बड़ा बना लेना है उसके बाद यह वाला flower pattern बनाएंगे तो आशा करती हूं कान्या जी कि यह dress आपके लिए helpful रहेगी अगर यह आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू